हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, क्लास दस इंग्लिश का वायरल पेपर फ्रेंड्स मिल चुका है। यहाँ पे इस पेपर का यहाँ पे संपूर्ण हल आप सभी को कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका संपूर्ण हल लिखे हैं, आप सभी को बताएंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक फ्रेंड्स सिर्फ देखिए। फ्रेंड्स, यदि आपको हाफ ईयरली एग्जामिनेशन देना है तो आप इसका संपूर्ण हल देख के ही आप पेपर देने जाएं। देखिए फ्रेंड्स, ये पेपर जो इंग्लिश का है इसमें आपको जो टोटल टाइम दिया गया है आपको दो घंटा तीस मिनट का समय मिलेगा और टोटल मार्क जो है फ्रेंड्स सत्तर नंबर का रहेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी क्वेश्चन को करना आप सभी के लिए अनिवार्य है। इसमें सेक्शन नंबर ए देखते हैं। सेक्शन ए में फ्रेंड्स टोटल आपके बीस बहुविकल्पी प्रश्न हैं। आपको सभी बीसों बहुविकल्पी प्रश्न के साथ साथ इसमें जो लॉन्ग क्वेश्चन है उसको भी आपको हल कराने वाले हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपका पहला प्रश्न क्या है, read the passage carefully and choose the correct option to answer the question that follow. देखिए फ्रेंड्स, आप इस पैराग्राफ को पढ़ना है। पढ़ने के बाद देखिए पैराग्राफ टोटल पढ़ना, पढ़ने के बाद ये इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा, इसी पैराग्राफ में इसका आंसर छिपा है, आपको इसमें से छांट के इसका आंसर लिखना है। फ्रेंड्स, आप ध्यान से इस पैराग्राफ को पूरा यहाँ कंप्लीट तक एक बार पढ़ लीजिएगा, जिससे आपको आंसर निकालने में आसानी हो। देखिए क्या है कि था the house and ground belonged to my grand partner, the magnificent old banyan trees was mine chief chief fly because. ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा पैराग्राफ पढ़िएगा। चलिए अब आंसर देखिए, आपको इस पैराग्राफ से आंसर कैसे निकालना और कैसे करेक्ट करना आपको बता रहे हैं। देखिए क्या है friends, the writer says that the trees belong to him because. अब फ्रेंड्स जब इतना तक पढ़ेंगे तो आप ध्यान से ऑप्शन चारों पढ़िएगा। His grandfather had gifted it to him होगा, या his grandfather was too old to climb it होगा, या he was very fond of it, या his friend and squirrel live in it. अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें से आप जब इस पैराग्राफ को टोटल पढ़ेंगे तो फ्रेंड्स देखिए इसमें जो ऑप्शन है ये वाला लाइन देखिए क्लाइम्ड कहाँ पे लिखा है, जो लिखा होगा वही वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स कि grandfather at sixty five could no longer climb it. देखिए क्लाइम इट यहाँ पे दिया है, लॉन्गर क्लाइम इट और ग्रैंडफादर भी दिया है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो पूछ रहे हैं इसका आंसर आपका सेकंड वाला हो जाएगा, his grandfather was too old to climb. तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार पैराग्राफ से उसका आंसर निकाल सकते हैं। चलिए अगला दूसरा नंबर का सवाल जो है इसको भी पढ़ के देखिए इसका आंसर आपको निकाल के बताते हैं। देखिए यहाँ पे द ट्री वाज, ठीक है। अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ने के बाद द ट्री वाज मतलब ट्री था, आपको पढ़ना है इसमें। और यहाँ से देखिए यहाँ तक मिल गया ना। अब इसके आगे ही इसका दूसरे देखिए दूसरा प्रश्न है, पहला प्रश्न का आंसर है आपका मिल चुका है। अब इसके आगे ही इसका प्रश्न का आंसर मिलेगा। जब फ्रेंड्स यहाँ से ध्यान से पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ते हुए यहाँ पे आएंगे द ट्री वाज, देखिए यहाँ पे लिखा है ना द Tree was older than the house, older than grandfather, as old as Dehradun. अब यहाँ पर ट्री वाज है तो ट्री वाज में ट्री कहाँ है, तो एज ओल्डर एज ग्रैंडफादर दिया है, या as older as the house, as older as Dehradun, as older as writer. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या दिया है आपका, क्या दिया है यहाँ पे, ध्यान से देखेंगे तो देहरादून में कहाँ पे है ट्री वाज, तो ट्री जो है देहरादून में है। तो यहाँ पे देखिए देहरादून वाला ऑप्शन थर्ड वाला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप पैराग्राफ से इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल है, क्या है, the writer could hide behind the trees because, क्योंकि। अब देखिए इसके बारे में बताना ये ऑप्शन है। अब ये पैराग्राफ को ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे देखिए क्या राइटर कुड हाइड बिहाइंड लिखा है ना, देखिए यहाँ बिहाइंड शब्द को पकड़िएगा। अब देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ तक आंसर हो चुका था, अब अगला प्रश्न का आंसर इसके आगे मिलेगा। तो यहाँ पढ़िए आई कुड हाइड, देखिए यहाँ पे हाइड लिखा है ना, myself in its branches behind leave and spine the word below. तो देखिए ये लाइन पकड़िएगा और देखिएगा बिलो, वर्ड बिलो कहाँ पे लिखा है इसमें। तो जब पैराग्राफ में देखेंगे फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पे it had branches with thick green leaf. अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब इसको देखेंगे आप यहाँ पे देख लीजिए एक बार, यहाँ पे लिखा है ना कि the could hide myself in its branches behind leaf and spiny the word below. इसका देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब तीसरा नंबर का क्या हो जाएगा, बी वाला, कि it had branches with thick green leaves, यानी क्या हो जाएगा इसका सेकेंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल क्या है, इसको कैसे जवाब देंगे चार से आठ तक। Choose the correct option to answer the following. अभी इसमें से ऑप्शन भरना, आई या खाली स्थान him a cycle on his brother, मतलब मैं अपने भाई को एक साइकिल उसे दूँगा। देखिए फ्रेंड्स गिव होगा, गिवेन होगा, गेव होगा या गिविन होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक सहायक क्रिया रहता तब तो गिवेन लगता या गिविन लगता, तो ये दोनों ऑप्शन तो कट कट जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैं उसे एक साइकिल दूँगा उसके बर्थडे पर दूँगा ना, तो ये भूतकाल में मतलब दे चुका हूँ, तो ये कौन सा होगा, गिव, यहाँ पे गेव होगा ना, इसका गिव का थर्ड सेकेंड पर्सन लगेगा, तो यहाँ पे क्या, क्या होगा, गेव होगा ना, सेकेंड वर्ब लगेगा। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, तीसरा वाला होगा। अगला देखिए friends, Sita sings very good, माने सीता बहुत अच्छा गाती है। सी इज ए, मतलब जो गाती है तो उसे क्या कहेंगे, सिंगर कहेंगे, डांसर कहेंगे या म्यूजिशियन कहेंगे या नन ऑफ the above. तो जो अच्छा गाता है फ्रेंड्स उसे क्या कहते हैं, सिंगर कहते हैं। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए छठवां नंबर का सवाल देखिए, In studies he is in games and good both. देखिए फ्रेंड्स, इसमें शब्दों को क्या किया है, अलग अलग कर दिया है। इसमें आपको सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और सहायक क्रिया सभी को एक क्रम में लगाना है। तो फ्रेंड्स जब ध्यान से इसमें देखेंगे तो पहले पूरे ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेगा। देखिए he is both, he is both, he is good, he is good. देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान दीजिएगा आप, आपको क्या ध्यान देना है कि ही इज़ बोथ नहीं आता, ही इज़ गुड आता है। तो देखिए ये वाला बोथ, बोथ वाला दिया, ये दोनों ऑप्शन तो कट जाएगा। इसी तरह ही आएगा, ही इज़ क्या होगा, ही इज़ गुड. तो आपको ही इज़ गुड साथ में लगाना था, ही इज़ गुड साथ में आएगा in both studies and game. इसका सही जवाब क्या होगा, तीसरा वाला सही हो जाएगा, he is good in both studies and game, मतलब वह स्टडी में और गेम में दोनों में अच्छा है। तो इसका सही ये बनेगा, ठीक है। और ये वाला तो गलत हो जाएगा इसलिए कि बोथ बाद में आएगा, ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा चौथा नंबर का। अगला देखिए फ्रेंड्स कि which of the following incorrect spelling, इसमें बताना है फ्रेंड्स कि स्पेलिंग कौन सा गलत है। पहला है वंडर, ब्लाइंडर, थाउजेंड या स्प्लेंडर। तो फ्रेंड्स देखिए थाउजेंड का स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे तीसरा नंबर का सही है कि स्पेलिंग किसका इनकरेक्ट है, थाउजेंड का। आठवां नंबर देखिए friends, he is suffering from. देखिए फ्रेंड्स हमेशा आप एप्लीकेशन में भी पढ़े हैं सफरिंग फ्रॉम लगता है, क्या लगता है, प्रीपोजिशन सफरिंग फ्रॉम लगता है। तो इस चारों ऑप्शन में से तीसरा वाला सही हो जाएगा फ्रॉम। यहाँ पे क्या आपका आंसर सही होगा, from. He is suffering from fever लगेगा। अब देखिए फ्रेंड्स नौ से दस तक प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। Read the passage given below and answer the question that follow. देखिए फ्रेंड्स इस पैराग्राफ को आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद नौवां नंबर दसवां नंबर के इस पैराग्राफ से आंसर देना है। देखिए फ्रेंड्स नौवां नंबर का सवाल पढ़िए, it is really getting bad now, it refers here to. Option है रेन, सनलाइट, सैंड स्टॉर्म या हेल स्टोन्स। देखिए फ्रेंड्स कह रहा कि it is really getting bad now if it refer here to. अब देखिए फ्रेंड्स इस शब्द को पढ़िएगा कि रिफर टू दिया कहाँ पे। तो फ्रेंड्स जब ध्यान से इस पूरे पढ़ेंगे it is really getting bad now, देखिए दिया है पूरा ना, exclaimed the man I hope it passes quickly, it did not passes quickly for an hour the hail rainable rainable on the house the ground. देखिए फ्रेंड्स ये आपके बुक से है, इसका जब आप देखिए लेंचो वाला जो है ना वाक्य ये पैराग्राफ है, इसका अच्छे से जानते रहेंगे तो इसका देखिए बता देते हैं कि it is really getting bad now it refer here to. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका चौथा वाला हेल स्टोन्स होगा, क्या होगा, हेल स्टोन्स। इसका पैराग्राफ को जब पढ़ा रहे होंगे, पढ़े होंगे आप, तो उस समय इसका आंसर आपको पता आया था, पता होगा, ठीक है। देखिए दसवां नंबर क्या है कि Lencho hoped it would pass quickly because. तो इस प्रश्न का सही जवाब देखिए इसी पैराग्राफ में से आपको निकालना था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सेकेंड वाला, the ripe corn would the destroyed in it, क्या होगा, डिस्ट्रॉयड इन इट, ठीक है।
देखिए दसवां नंबर का आपका सही जवाब सेकंड वाला हो जाएगा। देखिए इसमें जब इसको खोज आप करेंगे तो देखिए ये वाला लाइन मिल जाएगा, कॉर्न वाज टोटली डिस्ट्रॉयड, ये लाइन। अब इसमें आप खोज के corn would be destroyed in it, तो ये मिल जाएगा वाक्य, तो आप इसे सही लगा दीजिएगा जवाब, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला ग्यारहवां नंबर का क्या है। अब यहाँ से देखिए क्या है कि what did Lencho think of the post office employees, तो ये आपके बुक से है। कह रहा है कि पोस्ट ऑफिस में जो लेंचो था क्या कार्य करता था। तो ऑप्शन देखिए आप बुक पढ़े होंगे तो आपको इसका आंसर पचा पता होगा क्या करता था, बंच ऑफ कुक्स का काम करता था, जिसका सही जवाब पहला वाला सही हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला देखिए फ्रेंड्स क्या है, what began Mandela's hunger for freedom, तो ये आपके बुक से ही है। तो इस देखिए आप इस ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे तो इसका सही जवाब होगा कि the fact that is had already been taken away from him, तो इसका सही जवाब पहला वाला हो जाएगा। अगला देखिए तेरहवां नंबर का क्या है कि who is author of Kurki ना, तो इसका ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स ये आप पढ़े हैं किताब से, ये बुक से है, तो अरूप कुमार दत्त होंगे या लोकेश अबरोल होंगे या लूसी रेड्रिगियस होगा, नन ऑफ the above. तो फ्रेंड्स कहने का मतलब जो कुरी है ना, कुरी, कुरी का ऑथर कौन है, तो फ्रेंड्स देखिए आपका इसका तेरहवा का सही जवाब होगा सेकेंड वाला लोकेश एब्रोल है। कौन है, किसने लिखा है कुरी, तो लोकेश एब्रोल, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल क्या है, ये आपके बुक से ही है, एक पैराग्राफ दिया है, इसमें इसको पढ़ना है। चौदह पंद्रह नंबर का प्रश्न, इसका आंसर देना है कि देखिए पढ़िए इसको, read the following extract of poetry and choose the correct option below it, यानी आपको इस पैराग्राफ को ध्यान से पढ़ना है कि did you finish your homework Amanda, फिर इसके बाद did you tidy tidy your room Amanda, I thought I told you to clear your shoes Amanda. अब देखिए यहाँ पर करेक्ट I here refer, यानी किसे रिफर किया गया, I here refer कौन है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका चौदह नंबर का सही सवाल होगा, आप बुक पढ़ेंगे तो इसमें पढ़ाया गया था अमांडाज मदर, मदर अमांडा की माता, ठीक है, रिफर किया गया था। अब देखिए पंद्रहवा नंबर का क्या है कि Amanda is supported to finish, Amanda क्या किसको सपोर्ट किया, ठीक है, सपोर्टेड is यानी अमंडा सपोर्टेड टू फिनिश, किसको कौन सा सपोर्ट किया गया था, फिनिश किसे किया था फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे आपका पंद्रह नंबर का सही जवाब होगा बी वाला कि हर होमवर्क यानी अपने होमवर्क को वो कार्य को पूरा किया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर सोलहवां नंबर का क्या है कि what was Tricki actual problem, मान ट्रिकी का एक्चुअल प्रॉब्लम क्या था। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रश्न का सही जवाब सोलहवां को हो जाएगा चौथा नंबर को vomiting because of excess food, ठीक है।
अब देखिए सत्रहवां नंबर का सवाल क्या है, देखिए what was the name of the shop which Anil live in a room. Option जब ध्यान से पढ़ेंगे फ्रेंड्स, देखिए what was the name of the shop, shop का क्या नाम है, अनिल इन ए रूम, एक रूम में जो अनिल रहता था, जिसमें अनिल रहता था, उस शॉप का क्या नाम था, मतलब दुकान का क्या नाम था। तो फ्रेंड्स देखिए इस सत्रहवां नंबर का आपका सही जवाब होगा जुमना स्वीट शॉप था। क्या नाम था उसका, जुमना स्वीट शॉप। अगला नंबर का देखिए friends, who was Mrs Pumphrey, कौन पम्फ्री के बारे में आपको बताना है कि कौन थे। तो देखिए अठारहवां नंबर का जब आपका सही जवाब होगा, पहले ऑप्शन को देखिए फ्रेंड्स, हमेशा ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा। तो कौन से, चौथा नंबर का मिस्ट्रेस, क्या था, मिस्ट्रेस, ठीक है। अनिल वाज, यानी अनिल कितने साल का था फ्रेंड्स, तो आपको बताना है कि अनिल कितने साल का था। तो आपको पता होगा, ये बुक पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि पच्चीस साल, पच्चीस ईयर ओल्ड, ठीक है। और देखिए मिसेज पम्फ्रेस वाज ए, यानी मिसेज पम्फ्रेस क्या एक है, मतलब आपको बताना क्या है, पुअर लेडी है, सेल्फिश लेडी है। अब इसका ऑप्शन अगले पेज पे बताएं, देखिए फ्रेंड्स रिच लेडी है या जेंटल लेडी है, तो इसका सही जवाब तीसरा वाला हो जाएगा, रिच लेडी है, ठीक है। अब यहाँ से फ्रेंड्स देखिए बीस बहुविकल्पी आपके प्रश्न कंप्लीट होते हैं और इसी प्रकार के आपके बोर्ड के एग्जाम में भी आएगा और यही पेपर आपके जो अर्धवार्षिक परीक्षा हो रहा है उसमें भी यही पेपर आ रहा है, इसलिए इस पेपर का संपूर्ण हल पूरा देख के जाइएगा। देखिए देखिए आप क्या है, सेक्शन बी रीडिंग है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या है कि write a letter to friend inviting him to attend sister marriage, ठीक है। अपने बहन की शादी के लिए अपने फ्रेंड्स को क्या करना था, एक लेटर लिखना था, जो छः नंबर का ये पेपर है, ठीक है, छः नंबर का प्रश्न था। ये प्रश्न रद्द कीजिए, या इसके अलावा देखिए नीचे है write an application to your principal requesting for three day leave, यानी तीन दिन की छुट्टी के लिए आपको क्या करना था, एप्लीकेशन लिखना था। चलिए फ्रेंड्स देखिए इस प्रश्न का आपका इक्कीसवां नंबर का देखिए आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको एप्लीकेशन लिखना होगा, तो इस प्रकार से आप लिखिएगा एप्लीकेशन फॉर लीव, छुट्टी के लिए आपको एप्लीकेशन लिखना है तो पूरा बाकायदे देख लीजिए कि टू लिखना है the principal G C I C, यहाँ अपने कॉलेज का नाम लिख लीजिएगा या इंटर कॉलेज। अब गाजीपुर, जैसे हम गाजीपुर कहते हैं, यहाँ गाजीपुर लिखे हैं। अब जिस सिटी को होंगे उस सिटी का यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। फिर यहाँ से लिखिए सर, फिर इसके बाद most respectfully I beg to say that, ठीक है, I have been, ठीक है, I have been suffering from fever since last night so I am unable to attend the college, इस तरह लिखना है। फिर इसके बाद यहाँ से लिखिएगा I therefore request you to grant me leave of absence from fourteen ten दो हज़ार यहाँ पे तेईस रहेगा, कितना रहेगा फ्रेंड्स, दो हज़ार तेईस टू। देखिए यहाँ तीन दिन का लिखना था, चौदह लिखे है, यहाँ पे क्या कर लीजिएगा आप सत्रह, सेवनटीन कर लीजिएगा, तीन दिन का हो जाएगा ना अक्टूबर।
I shall be highly obliged to your act of kindness. तो फिर देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स आप डेट डाल दीजिएगा, जिस डेट को आपको लिखना होगा, योर्स ओबिडेंटली एक्स वाई जेड। यहाँ नाम नहीं लिखा जाता है, एक्स वाई जेड कर लीजिएगा और यहाँ पे लिखना होगा तो आप क्लास अपना लिख लीजिएगा, ठीक है, किस क्लास के आप हैं लिख लीजिएगा, एक्स क्लास एक्स लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से आपको एप्लीकेशन लिखना रहता है और जैसे बताएं सेम टू सेम इसी प्रकार से और इसी पैराग्राफ में जैसे है इसी पैराग्राफ में ही आपको एप्लीकेशन लिखना है। तो इस प्रश्न का देखिए फ्रेंड्स आपका क्या था, यहाँ पे था ना कि write an application to your principal requesting for the three day leave, यानी तीन दिन की छुट्टी के लिए आपको क्या करना था, प्रार्थना पत्र एप्लीकेशन लिखना था प्रिंसिपल को। तो यहाँ पे इस प्रकार से आप इस प्रश्न का आंसर दे सकते थे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है बाईसवां नंबर का कि write an essay about hundred words, मतलब छः सौ शब्दों में आपको दिवाली पर क्या लिखना था, एसे लिखना था, जो छः नंबर पे है, छः नंबर का है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि प्रिपरेशन करना, यानी हेडिंग आप बना सकते थे preparation, height heighty worship of goddess Lakshmi, Lakshmi, ठीक है, एंड गणेश, फिर fireworks and crackers, silence at eleven P M, road and park look daily in the morning. देखिए पहला, दूसरा, ठीक है, दूसरा नंबर, तीसरा, चौथा, ये इस प्रकार से आप हेडिंग बना के उसको लिखना रहता है, इसलिए ये हिंट्स देता है, ठीक है, हमेशा बोर्ड की एग्जाम में भी इसी तरह हिंट्स देता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का क्या है सवाल कि rewrite following sentences by changing into indirect speech. देखिए फ्रेंड्स इसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। यहाँ देखिए आपको फ्रेंड्स ये पढ़ा चुके हैं, चलिए इसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज किए आपको बता देते हैं क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स इसका जब चेंज करेंगे आप तो होगा मोहन, ये देखिए क्वेश्चन मार्क है ना यहाँ पे, तो यहाँ होगा मोहन आस्क्ड मी, ठीक है, और इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए इफ लगता है। फिर ये देखिए यू है ना, तो किसके अनुसार, मी के अनुसार चेंज होगा, तो यहाँ I was writing a letter ये होगा। चलिए इसका पूरा आंसर आपको बता देते हैं फ्रेंड्स। देखिए आपका क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए ये प्रश्न था आपका ना, देखिए प्रश्न ध्यान से देखिए आप, प्रश्न ये था आपका इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो अब देखिए जब इनडायरेक्ट चेंज करना है तो इसका इनडायरेक्ट देखिए कैसे होगा। Mohan asked me, inverted comma हटाने के लिए इफ लगाए हैं और you change होगा मी के अनुसार आई हो जाएगा, I was writing a letter. तो इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा तेईसवां नंबर का, ठीक है, इसका इनडायरेक्ट में इस प्रकार से होगा। चौबीस नंबर देखिए friends, change the following into passive voice में, यानी पैसिव वॉइस में चेंज करना है। देखिए चौबीस नंबर का आंसर क्या होगा आपका कि द फ्रीडम, इसको क्या करते हैं फ्रेंड्स, जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट के रूप में होता है फ्रीडम फाइटर है ना, तो ये ऑब्जेक्ट के रूप में इसको पहले कर लेंगे, सब्जेक्ट बना लेंगे, यहाँ लिखेंगे द फ्रीडम फाइटर, ठीक है, फ्रीडम फाइटर लिख लेंगे, फिर आर ऑलवेज लगा लीजिएगा, फिर एडमायर बाई पीपुल। इस प्रश्न को जरूर फ्रेंड्स आप हल कर लीजिएगा, ठीक है, बाई पीपुल, ये जो सब्जेक्ट रहता है इसको क्या बना लेते हैं, ऑब्जेक्ट, ये पीपुल है ना, इसको क्या बना लेंगे, बाई लगा के लास्ट में जोड़ देते हैं। समझ में आ गया।
अब देखिए फ्रेंड्स इसके बाद क्या है प्रश्न आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आपका अगला प्रश्न क्या है, देखिए पच्चीस नंबर का, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। अब जो यहाँ पे क्वेश्चन है इसका आंसर देना है। Why was Lencho angry when he receive the letter, मतलब कि जब मतलब लेंचो क्यों नाराज हुआ, क्यों नाराज मतलब क्रोधित हुआ ना, लेंचो जो था क्यों क्रोधित हुआ, जब ही रिसीव द लेटर, लेटर को प्राप्त किया था, जब वो लेटर प्राप्त किया गया था तो उस समय वो क्यों क्रोधित था। तो देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर आपको दिखाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लेंचो क्यों क्रोधित था, आपके आंसर लिखना रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव इस तरह लिखिएगा और नीचे लिखिएगा आंसर। आंसर लिखने के बाद देखिए लिखिएगा Lencho was angry on counting the money since it was less than the amount he had asked for, या full stop. He had firm faith that God could neither make a mistake nor could deny what was requested. Friend जब लेंचो क्या, लेंचो क्रोधित इस बात पे था कि जब उसने अपना धन को मतलब जो मनी था उसको काउंट किया था तो जो एक्चुअल में होना चाहिए उससे कम आ गया था, इसीलिए वो ज़्यादा क्रोधित था। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर पूरा लिखना है। अब देखिए ट्वेंटी सिक्स क्या आपका है, write a character sketch of Lencho. आप लेंचो को क्या लिखना है, कैरेक्टर स्केच लिखना है ना, उसके कैरेक्टर के बारे में लिखना है कि लेंचो के बारे में। देखिए आपको कैरेक्टर जब लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स डालिएगा और लिखिएगा आंसर। आंसर लिखने के बाद हेडिंग के तौर पे लिखिएगा लेंचो कैरेक्टर स्केच, यानी लेंचो का जो कैरेक्टर स्केच है उसके बारे में। अब यहाँ हेडिंग डालिएगा ए हार्ड वर्किंग फार्मर, मतलब जो लेंचो था एक परिश्रमी किसान था, ठीक है, परिश्रमी किसान हेडिंग डाल देंगे, उसके बारे में दो लाइन लिख लेंगे। देखिए Lencho was a simple man, मतलब लेंचो एक साधारण आदमी था, and a hard working farmer, एक क्या था वो कठिन परिश्रमी किसान था, who worked as an ox in his field, वह अपने बैलों के साथ खेतों में ज़्यादा से ज़्यादा काम करता था। ये उसके हार्ड वर्किंग फार्मर के बारे में लिख सकते हैं। देखिए आप लेंचो के कैरेक्टर के बारे में एक हेडिंग डाल देंगे। आप जब भी कैरेक्टर किसी का लिखिएगा तो एक दो हेडिंग फ्रेंड्स आप जरूर लिख लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जो लेंचो था इनोसेंट मैन भी था एक, तो इसको इनोसेंट मैन डालिएगा हेडिंग के तौर पे और उसके बारे में देखिए यहाँ पे लिख लीजिएगा। लिखिएगा लेंचो डिड नॉट नो, मतलब लेंचो नहीं जानता था डैट की there was a no such living person as God who could send him money, उसको धन ईश्वर के द्वारा प्राप्त होगा, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसके बारे में आपको क्या करना था कि उसके बारे में उसका कैरेक्टर आपको लिखना था। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कैरेक्टर के बारे में जैसे लेंचो का स्केच कैरेक्टर क्या है उसके बारे में आपको इसका आंसर देना था, जो कि आपको यहाँ पे आंसर दिखा चुके हैं।
अब देखिए सत्ताईस नंबर का है write the central idea of one of the following poem. यहाँ पे क्या करना है, जैसे अमांडा हुआ, डस्ट ऑफ स्नो हुआ, इसका सेंट्रल आइडिया आपको लिखना है। ये सेंट्रल आइडिया देखिए तीन नंबर का है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके अलावा what was the only way to save Tricki, यानी कि आपको जो अट्ठाईसवां नंबर का प्रश्न का आंसर लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट लिखिएगा, the only way to save, ठीक है, only way to save Tricki was to control Tricki's diet according to doctor no medicine was required to treat Tricki, ठीक है, ये आंसर आपको लिखना था। अब देखिए फ्रेंड्स उन्नीस, उनतीस और तीस नंबर का फ्रेंड्स क्या है कि write character sketch of Hari Singh. Hari Singh का आपको कैरेक्टर स्केच जैसे आपको लेंचो का भी बताएं फ्रेंड्स, उसी तरह आपको हरि सिंह का भी कैरेक्टर स्केच लिखना है। फिर इसके बाद राइट एक character sketch of Mrs Pumphrey, Pumphrey's का क्या करना है, कैरेक्टर स्केच इन दोनों का लिखना था, एक एक दो दो हेडिंग डाल के जैसे बताएं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका इंग्लिश का जो हाफ ईयरली देखिए ये पेपर था आपका जो, इसका संपूर्ण हल आपको यहाँ पे बता चुके हैं। फ्रेंड्स इस पेपर को आप हल करके जरूर हाफ ईयरली का पेपर देने जाइएगा फ्रेंड्स, यही पेपर सेम टू सेम आने वाला है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।